जिस वक्त हमारे साथ ऐ कॉलर मौजूद है जी कौन है टेलेफोन लाइन पर हमारे साथ करिशम, क्या नाम जी करिशमा, क्या हाल है आपका? माशाला सुभान अल्ला मगर नाज गाने के इलावा भी बहुत सारे काम होते हैं मगर आप फरमाईए आप क्या कहना चाहती है अहले उसे वो नाजगाना मन कराईदी गूला ना कैसी बाते कर रहे हो मर्द और तो चोड़ देंगे नाजगाना हम तो जन्नत की चिडिया है चिडिया हमसे हसाब थोड़ी लिया जाएगा भाई अरे आप से किसने फर्माया ये के मर्द और और औरत से गुनाह का हिसाब लिया जाएगा करिश्मा नहीं जाएगी दोजख में तेरे मर्द और और औरत ही जाएं भई हम तो बक्षे बक्षा हैं करिश्मा नहीं जाती करिश्मा साहिबा मुझे नहीं लगता कि अरे करिश्मा नहीं जाएगी दोज़ख में जी बाच शुक्री आपका कॉल करने का मौलाना साब ये करिश्मा साहब साहबा ने क्या बात की है कि क्यामत के रोज उनकी पकड़ नहीं होगी मर्द और और अरतों की पकड़ होगी बात यह है कि ये इनकी खाम खाम खैली है हर चीज का हर क्यामत के दिन हिसाब होगा बलके ऐसे लोग जहन्ले की चुडियां ग्या, जहुन्न देखने की चुडियां आप जो दुनिया के अंदर बुराई को प्रॉमोट करने वाले ये लोग है और ये जो नेक लोग हैं, हालांकि इनकी नसल जो है, ये जिन्स जो है, अगर ये अबादत में लग जाएं, अल्ला की अबादत करना शुरू कर दें, तो इन लोगों जैसे नेक नेक ने, चुकि इनके हांसे वो बुराईएं सर्दद नहीं होती हैं, लेकिन इनकी अकसरियत, 99 परसंट ये लोग बुराई की तरफ लोगों को माईल करते हैं, ते इनको चाहिए कि अल्ला के हुजूर्ण जो है, वो मौफी मांगा करें, और गुनाह की दावत न दें, बलके ये औरतों की निस्वत गुनाह ज्यादा प्हलाते हैं, जी बिलकुल, मैं समझती हूँ के, कियामत की निशानियों में रसूल उल्ला स्वसल्म ने फर्माया, जब कियामत बर्पा होगी, और उसके वज़ा भी ये होगी, कि सबसे ज़्यादा उस वक्त नाच गाने वाले लोग बहुत ज़्यादा उदें, बार गाने के शुकीन भी हूँूं.